दर्सकू कपड़े उतार कर फेमस होना ये बालिवुट की आज की नहीं बहुत पुरानी नीती चली आ रही है ये कैसे क्योंकि कुछ बालिवुट की बड़ी बड़ी साही परिवार की एक्ट्रेस यहां तक की कुछ तो एवर ग्रीन एक्ट्रेस हैं ऐसी एक्ट्रेस अगर बिना कपड़ों के फोटो सूट करवाएं वो भी सिर्फ इसलिए चंद पैसो और फेम के लिए तो आप इसे क्या कहेंगे जिहां मैं उर्षी जावेद की यहां बात नहीं कर रहा हूं वो तो करती ही ऐसा कुछ आपको बड़ी बड़ी एक्ट्रेस का नाम आज बताने वाला हूं जिनोंने कुछ ने तो सर्विंदगी की हदे पार कर दी और कुछ ने तो बिना कपड़ों के यानि एकदम लिटरली नंगे होकर फोटो सूट कराया जो की बहुत ही जादा कॉंट्रोवर्सी में आय तो वो कौन-कौन सी है एक्ट्रेस आये फटा पर देखते हैं सबसे पहले देखते हैं सरमीला टैगोर या दर्श को ये एक साही परिवार से एक्ट्रेस आती हैं लेकिन ये इंडिया की पहली एक्ट्रेस हैं जिनोंने टू-पीस यानि की बिक्नी में फोटो सूट करवाया अब इसके बाद इन्हें कौन्ट्रवर्सी क्वीन का भी टैग मिल गया था क्योंकि भाई फेम तो चाहिए ही चाहिए वो चाहे कपड़े उतार कर हो या फिर कपड़े पहन कर अब हम तो उतारेंगे नहीं क्योंकि हमें तो कोई बिना कपड़ों को भी नहीं देखेगा ये मान सकता इसलिए भी है क्योंकि लोग उन्हें ऐसे ही देखना भी चाहते हैं यहां गलती हमारी आपकी भी है सिर्फ उनकी गलती भी नहीं दी जा सकती पर बात ये भी है जब पहनने के लिए वस्त्र हो और खाने के लिए भोजन हो तो आदमी को ये काम नहीं करने चाहिए परन्त ये बालीवुट की हिरोईनों पर ये सारी चीज़ें नहीं लागू होती है क्योंकि उनको तो फेमस होना है और पैसे जितने आए वो बुरे भी नहीं है तो फिर ऐसे अर्दनग ने फोटो सूट करवाने या तो पूरे तरीके सा आपके ये नंगे होकर फोटो होती है अब इसके बाद मिलिए ममता कुलकरणीजी से ये 90 की बहुत ही फेमस अब नित्री रही है लेकिन वहीं ये अपने कॉंट्रवर्सी के लिए भी बहुत ही जानी जाती है इन्होंने भी एक ऐसा फोटो सूट करवाया तोपलेस फोटो सूट जिसे आप स्क्रीन पर द देखी सकते हैं कि दोनोंने कोई भी वस्त्र या कपड़े नहीं पहन रखे हैं दोनों के पूरे तरीके से जन्हनांग दिख जाते लेकिन वो तो कहिए भला हो इस अजगर का जिसने इनके पूरे सरीर को धक रखा है क्योंकि इनको तो सरम नहीं आई चंद पैसों और फेम क पूर का बिना कपड़ों के फोटो सूट करवाना या फिर उर्फी जावेध ही क्यों नहीं कम से कम कपड़े पहनो और पबलिक में उतर जाओ फेम पॉजिटिव हो या फिर हो निगेटिव चाहिए तो इनको दोनों ही आपका इस पर क्या विचार है कॉमेंट करके जरूर बताइगा आज की विडियो में बस इतना ही दने बाद